RD SHARMA SOLUTIONS देख रहे हैं, क्लास 11th है, चैप्टर है 20, Geometric Progressions एक्सरसाइज है 20.2। इसमें जो सवाल है वो है find three numbers in GP whose sum is 65 and whose product is 3375। जैसे मैंने आपको बताया था कि जब हमारे पास 3, 5, 7 ऑड अगर टर्म बोले गए हैं तो हम इसको ए बी से शुरू करते हैं, फिर बाएं हाथ पे ए बाय are, दाएं हाथ पे ए आर। इसका मतलब है कि इनका कॉमन रेशियो जो होता है वो आर होगा। अब तीनों का सम दिया है, मैं यहीं पे बताता हूं आपको। यह है ए बाय आर, ए और ए प्लस ए आर, इन तीनों का सम जो है 65 दिया है, और A by R into A into A R, मतलब तीनों का मल्टीप्लीकेशन दिया है 3375। तो पहले मल्टीप्लीकेशन वाली चीज उठाएंगे, इससे आप देखेंगे आर आर कट रहा है, ए क्यूब आ गया। ए क्यूब जो है इसमें देखेंगे 3375 जो है 5 क्यूब मतलब 125 और 27 का मल्टीप्लीकेशन है, तो 5 क्यूब कर देंगे इसको, 3 क्यूब कर देंगे, इसका मतलब 5 इंटू 3 का होल क्यूब हो गया, 15 का क्यूब है बेसिकली। तो ए इसमें 15 आ गया, ए जैसे ही 15 आया आप इसमें दर्ज कर दीजिए, यहां लिख दीजिए, तो यहां ए बाहर ले लीजिए, 1 by R plus 1 plus R, A की जगह 15 रख दीजिए। यहां से आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिलेगी। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आप देखेंगे आर आपका 3 और 1 बाय 3 आएगा। ये दो चीजें इसमें आएंगी क्योंकि जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो या तो आर थ्री आएगा या आर वन बाय थ्री आएगा। तो आप क्या करेंगे, पहली बार आप आर थ्री लेंगे और दूसरी बार आप वन बाय थ्री लेंगे, तो आपको दो श्रृंखलाएं मिलेंगी इस तरीके से। Find three numbers in GP, 3 है तो इसका मतलब आप ए बाय आर, ए और ए आर लेंगे, लेकिन यहां पर एक थोड़ा सा मैं चेंज करूंगा क्योंकि अतिशयोक्ति भी है। हम यहां पर लेंगे ए, ए आर और ए आर स्क्वायर। अभी आप देखेंगे क्यों। तो यहां पर 3 नंबर दिए हैं जीपी में और उनका सम दिया है 38 और उनका प्रोडक्ट दिया है 1728। अब देखें, आपने लिया एक ए, एक ए आर और एक ए आर स्क्वायर। ए इसमें फर्स्ट टर्म है, आर इसमें कॉमन रेशियो है। जब आप इसको सम करेंगे तो 38 आएगा। ये बाहर ले लीजिए, 1 plus R plus R square, 38 हो गया। अब मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए इनका। मल्टीप्लिकेशन से क्या हुआ, ये ए क्यूब आर क्यूब आया, basically A R whole cube आया है, ए आर होल क्यूब आया ना। तो इससे क्या हुआ, 1728, 1728 जो होता है वो 12 का क्यूब होता है। इसका मतलब ए इंटू are आपका 12 आया। तो एक ए को आप 12 बाय are लिख सकते हैं, ए को आप 12 बाय are लिख सकते हैं। इस 12 बाय are को आप इसमें डाल दीजिए, इस यहां पर ए की जगह यहां पर 12 बाय are डालिए। जब 12 बाय are डालेंगे तो इससे क्या फायदा है, जब 12 बाय are को मल्टीप्लाई करेंगे अंदर तो आप देखेंगे 12 आर से आर कैंसिल हो जाएगा और इस आर से एक आर आपका ये 12 1 by R, 12 by R, ये 12 और ये 12 आर। तो इससे क्या मिलेगा आपको, क्योंकि ये आर भी कैंसिल होगा, और आप चाहें तो यही मल्टीप्लाई कर लीजिए, इसके इसके साथ डिवाइड कर दीजिए, जैसे मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। क्वाड्रेटिक इक्वेशन दोनों में ही बननी है, इसका कोई आपके पास सोल्यूशन नहीं है। तो इसको आर को इधर ले जा लीजिए आप, थर्टी एट आर कर लीजिए, और twelve one twelve twelve R और ट्वेल्व आर स्क्वायर। अब आप क्या करेंगे, जो अड़तीस आर है उसको यहाँ ले आइए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना दीजिए, बारह R square minus twenty six R plus twelve. इसको सॉल्व करेंगे, पहले तो आपको इसको डिवाइड कर लीजिए, ताकि दो से डिवाइड कर लीजिए ताकि थोड़ा आसान हो जाए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके पास दो सोल्यूशन आएंगे, थ्री तीन बटे दो और दो बटे तीन। तो जब तीन बटे दो डालेंगे, अगर आर थ्री बाई टू है तो ए क्या हो जाएगा ट्वेल्व बाई आर, यानी कि ए आएगा twelve by three by two यानी कि आठ। अगर आप टू बाई थ्री डालते हैं तो आर आपका कितना आएगा, इस केस में ए ए आएगा बारह बाई टू बाई थ्री यानी कि अट्ठारह आया। तो यहाँ पर आप जीपी जो बनेगी आपकी, ए आपको मिल गया, ए एक बार आठ मिला, एक बार ए अट्ठारह मिला, और आर आपका जो है यहाँ आपने संख्या निकाल ही चुके हैं आप, ए और आर दोनों निकाल लिया आपने। तो ए और आर जब मिल गया आपका, ए यहाँ पर मिल गया और आर यहाँ मिल गया, तो इसके लिए आप जीपी जो है वो दो बनेंगे इसमें, एक आठ अट्ठारह, एक आठ अट्ठारह, बारह और अट्ठारह। जब आर थ्री बाई टू है तो ए आठ है ना, इसके लिए एक अलग बनेगी और इसके लिए अलग बनेगी। लेकिन आप देखेंगे कि अगर मैं इसको कंप्यूट करूं तो अलग बननी चाहिए, लेकिन हम ए, ए आर और ए आर स्क्वायर लिखेंगे। पहले वाले में हमने ए लिया जो है ए आया आठ, तो आठ हुआ ये। अगली बार देखिए हमने इसको लिया आठ आठ और यहाँ पर आर लगाया यानी कि थ्री बाई टू, क्या बनता है आठ, टू फोर ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, और ये थ्री थ्री ज़ा नाइन और फोर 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 टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट इंटू थ्री, थ्री स्क्वायर हो गया नाइन, और टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, नाइन टू ज़ा एटीन। अगर हम इसको लेते हैं तो क्या हमें एक ही चीज़ मिलेगी? चलिए इसको भी करके देखते हैं। अब A A R A R square मैं ऊपर कर रहा हूँ, ए है आपका यहाँ पर अठारह, तो अठारह, अठारह इंटू आर और अठारह इंटू आर स्क्वायर, तो आर हो गया टू बाई थ्री, पहले तो कुछ नहीं रहेगा यही रहेगा, फिर टू बाई थ्री, फिर टू बाई थ्री होल स्क्वायर, इसको फोर बाई नाइन कर देता हूँ मैं। यहाँ देखिए अट्ठारह आया, थ्री सिक्स एटीन, सिक्स टू ट्वेल्व, ये हो गया ट्वेल्व, और ये है नाइन टू एटीन, फोर टू एट, तो आपका आठ अट्ठारह, आठ बारह अट्ठारह और अट्ठारह बारह और आठ, ऐसे दो सोल्यूशन आएंगे इसके। नेक्स्ट जो है इसमें दिया है find the sum of three first three terms of a GP, मतलब sum of first three terms of GP is thirteen by twelve and their product is minus one, product इनका माइनस वन दिया है, फाइंड द जीपी। अब ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, तो हम इसको करेंगे, इसको हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप जो तीन टर्म है इनको मान लीजिए ए बाय आर, ए और ए आर, तीन टर्म मान लिया आपने। अब उनका प्रोडक्ट आपको माइनस वन दिया है, यानी कि A by R into A into A R आपको माइनस वन दिया है। तो आर से आर का कैंसिल कर दीजिए, ए क्यूब हो गया। ए क्यूब मतलब माइनस वन का होल क्यूब, माइनस वन का होल क्यूब भी माइनस वन ही होता है। तो ए आपका माइनस वन आ गया यहाँ पे, ए माइनस वन आ गया। अब आपको क्या करना है, ये दिया हुआ है कि इनका जो सम है वो तेरह बटे बारह दिया है, यानी आप करेंगे ए बाय, पहले A by R plus A plus A R, ये दिया है आपको तेरह बटे बारह। ए की जगह माइनस वन रख दीजिए सब जगह, minus one by R plus ये माइनस वन ही कर दीजिए और माइनस आर, तो minus one by R minus one और माइनस आर हो गया, ये हुआ तेरह बाय बारह। अब पूरे को आप माइनस आर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, left hand side right hand side minus R से, तो ये प्लस हो जाएगा। यहाँ पर आर एक तो आर हट जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, तो ये हो गया वन, ये है ये भी प्लस हो जाएगा और यहाँ पर आर से मल्टीप्लाई किया तो आर आ जाएगा। यहाँ पर आपने माइनस आर से मल्टीप्लाई किया है तो ये प्लस आर स्क्वायर हो गया और यहाँ भी आप तेरह आर बाय बारह हो जाएगा। अब इस बारह को यहाँ ले जाइए तो जो इक्वेशन बनेगी वो है twelve plus twelve R plus twelve R square. इस थर्टीन आर को आप इधर ले आइए तो माइनस थर्टीन आर कर दीजिए, इधर ले आए हम माइनस थर्टी आर। अब इसके इसमें इक्वेशन क्या बनी, बारह आर स्क्वायर माइनस थर्टीन यहाँ ले आए थे, बारह और जो तेरह है वो आपका जुड़ गया तो पच्चीस आर हो गया और बारह यहाँ पर है। अब इसमें आप या तो इस, इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो आपका एक बार आर आएगा माइनस थ्री बाय फोर और एक बार आएगा माइनस फोर बाय थ्री। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि जीपी कैसे निकालेंगे, ए आपके पास माइनस वन ही है तो एक बार इसके साथ A equal to minus one लीजिए, एक बार इसके लिए अलग निकालिए और एक बार ए माइनस वन इसके साथ लीजिए, फिर अलग निकालिए, यानी कि ए बाय आर, ए और ए आर, तो ये आपकी दो श्रृंखलाएं आ जाएंगी। अगला जो सवाल है इसमें जो प्रोडक्ट है थ्री नंबर्स का जीपी का वो 125 है और sum of their product taken in pairs is 87 and half. 87 and half का मतलब क्या होता है, 87 इंटू टू, 87 इंटू टू होता है 194, 194 प्लस वन तो 195 बाई टू हुआ ये। सबसे पहले आप क्या करेंगे, ये जो तीन नंबर्स हैं इनको ले लीजिए ए बाय आर, ए और ए आर, इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो अभी अभी तीन चार सवाल देख लिए हमने, तो आर आर कैंसिल है, ए क्यूब बराबर आएगा 125, ये इसको प्रोडक्ट दिया हुआ है। ए क्यूब पच्चीस मतलब A equal A equals five cube, एक सौ पच्चीस मतलब फाइव क्यूब, तो ए पाँच आ गया। अब आपको कहा गया है कि सम ऑफ पेयर वाइज, मतलब पेयर वाइज मल्टीप्लाई कर दीजिए और सम कर दीजिए तो वो 195 बाई टू आता है। इसका मतलब ए बाय आर को ए बाय आर को ए से मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए, फिर ए और ए आर को मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए, फिर ए आर और ए को मल्टीप्लाई करिए, ए ए बाय आर और ए आर को मल्टीप्लाई करिए, यहाँ लिखिए। इससे क्या बनेगा, ए स्क्वायर बाय आर बनेगा, इससे आपका ए स्क्वायर आर बनेगा और यहाँ से A square R R cancel हो जाएगा, ए स्क्वायर बनेगा। ये हो गया, ये संख्या आ गई। इसको आप 195 बाय टू के बराबर रखेंगे। सबसे ए स्क्वायर बाहर ले लीजिए, यहाँ से यहाँ से यहाँ से ए स्क्वायर आप बाहर ले लेंगे। तो ए स्क्वायर आपने बाहर ले लिया, ए तो आपके पास है ही, फाइव स्क्वायर ट्वेंटी फाइव कर दीजिए इसको, तो ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर वन नाइन्टी फाइव बाय आर है। तो यहाँ से क्या मिलेगा आपको, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी और क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जरा सॉल्व करेंगे तो आर आपका फाइव बाई टू और टू बाई थ्री। मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसलिए छोड़ देता हूँ क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे हमने बहुत लंबी बात की है, कैसे सॉल्व करना है, क्या सॉल्व करना है, बहुत समय उसमें बिताया है, इसलिए डायरेक्ट इसको सॉल्व कर रहा हूँ मैं। फाइव बाई टू और टू बाई फाइव आएगा। अब फाइव बाई टू के बाद को लीजिए एक बार, एक बार आर फाइव बाई टू लीजिए और ए पाँच, एक बार ए पाँच लीजिए इसके साथ, आपके पास एक इक्वेशन आएगी। फिर टू बाई फाइव लीजिए और इसके साथ ए आप पाँच लीजिए, आर दो बाई पाँच लेंगे तो ए बाई आर, ए और ए आर, ये दोनों श्रृंखलाएं आ जाएंगी। नेक्स्ट जो सवाल है इसमें जो सम दिया है तीन नंबर से, इसमें भी तीन नंबर है, उनका सम दिया है इक्कीस और sum of their squares is one eighty nine, find the numbers. तो इसमें ए बाय आर, ए और ए आर मानेंगे, तीनों को मल्टीप्लाई करिए, इनको मल्टीप्लीकेशन जो है ट्वेंटी वन, यानी कि ए क्यूब, ये जो मल्टीप्लीकेशन है वो ए क्यूब हुआ ना, ए क्यूब आपका इक्कीस, सम सम है ये ना ना ये इक्कीस जो है वो सम है, तो मल्टीप्लीकेशन नहीं है, इसको सम करिए, सम इसका इक्कीस है तो A by R plus A R, A plus A R ये है इक्कीस। अब यहां तक तो हम आ गए, इसके बाद सम ऑफ their square, अब इसका स्क्वायर करिए, A square by R square, पहले का स्क्वायर, ए स्क्वायर फिर इसका, फिर ए स्क्वायर आर स्क्वायर, ये इसका सम कितना हो गया वन एट्टी नाइन, ये आपको वन एट्टी नाइन दिया हुआ है, तो इसको सॉल्व करेंगे, ए स्क्वायर बाहर ले लीजिए, आर स्क्वायर भी आप चाहे तो बाहर ले सकते हैं, one square plus R square plus R की पावर फोर आ रहा है। इसमें एक थोड़ी सी चीज़ करनी पड़ेगी, देखें अब आप देखें ये जो चीज़ थी हमारी, ये क्या था, A one plus R plus R square इक्कीस आर था। अब इन दोनों को स्क्वायर कर लीजिए, इनको स्क्वायर कर लीजिए, left hand side right hand side square कर लीजिए, तो क्या हुआ ए स्क्वायर, ये twenty one twenty one R का whole square four forty one R square हो जाएगा, इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। इससे क्या करेंगे हम कि यहाँ पर एक हमारे पास ये ऑलरेडी है, हमने एक हमारे पास एक संख्या ऑलरेडी है कि A square one plus R square R की पावर फोर, ये कितना है one eighty nine R square. अगर मैं आर स्क्वायर को इधर ले जाऊं तो A square one plus R square plus R की पावर फोर कितना हो गया वन एट्टी नाइन आर स्क्वायर. तो जब हम इसको स्क्वायर करेंगे तो इसको खोलेंगे, इसको पूरा खोलेंगे, और जब खोलेंगे तो हमारे पास ये संख्या आएगी और ये संख्या आएगी। जब इसको ओपन करेंगे तो ये जो संख्या हमारी one plus R square plus R की पावर फोर है ए स्क्वायर वाली, इसको हम one eighty nine R square कर देंगे। बाकी जो संख्या बचती है इसमें वन प्लस आर प्लस जैसे टू ए स्क्वायर आर तो है ही, फिर आर को फिर से मल्टीप्लाई कर दीजिए अंदर, तो आर यहाँ पर आर आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो one plus R plus R square मतलब one plus R square plus R की पावर फोर, इसकी जगह क्या लिखेंगे, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी है A by R one plus R plus R square, इसकी जगह हम 21, अगर हम ये आर को यहाँ ले जाए तो A one plus R plus R square क्या हो जाएगा, ये A one plus R plus R square, A के ए यहाँ से ले लिया, one plus R plus R square यहाँ से ले लिया, तो ये ट्वेंटी वन आर आर आ गया, यहाँ की जगह हम ट्वेंटी वन आर रख दिया तो टू ए आर बचा। अब इसे अगर हम दोनों साइड्स को ट्वेंटी वन आर स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, nine plus two A equals इक्कीस, क्योंकि आर स्क्वायर हम तीनों जगह देख पा रहे हैं तो तीनों जगह से आर स्क्वायर हट जाएगा। इक्कीस से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर नौ आ जाएगा, ये दो हट जाएगा, यहाँ पर हमारा इक्कीस आ जाएगा, तो इससे ए हमें मिल जाएगा छः। ये छः है। अब इसको इस इक्वेशन में ले आइए, ये वाली इक्वेशन जो हमने पहले बनाई थी, ये वाली इक्वेशन, इस इक्वेशन में, या ये ये और ये एक ही इक्वेशन है, इसमें डाल दीजिए आप ए बराबर छः। जैसे आप छः डालेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, आर आपका दो आएगा और हाफ आएगा, तो ए भी मिल गया छः और आर भी मिल गया दो और हाफ। एक बार ए और छः और आर लीजिए, आपकी एक ये जीपी बनेगी, एक बार ए छः लीजिए, एक बार हाफ लीजिए, इसको बारह छः तीन बनेगा। अगला जो सवाल है इसमें sum of three numbers in GP is fourteen, three है तो ए बाय आर, ए और ए आर लेंगे, A by R plus A plus A R, ये हो गया चौदह। If the first two terms are each increase by one, मतलब आपने क्या किया, जो पहले दो टर्म है यानी कि A by R plus one कर दिया और ए प्लस वन कर दिया, अगर इन दोनों को इंक्रीज किया गया by one and third term decrease by one, यानी कि ए आर में माइनस वन कर दिया, the resulting numbers are in AP. अब रिजल्टिंग नंबर एपी है, इसका मतलब ट्वाइस बीच वाले का इसके और इसके सम के बराबर होगा, यानी ट्वाइस ए प्लस वन, क्योंकि पहले दूसरे वाले में बढ़ाया है एक, equals this into this, this plus this, यानी A by R plus one यहां पर भी बढ़ाया था और बीच वाला जो था ये वाला ए, इसको हमने घटाया था, आपको याद है। देखिए ये आखिरी वाला ए बाय आर जो है इसमें हमने प्लस वन किया, ए जो है प्लस वन किया और ए आर में माइनस वन कर दिया, तो twice of A plus one ये बराबर हो रहा है A by R plus one into A R minus one. ठीक, ये बन गया। इसको जरा सॉल्व करेंगे, इसको मल्टीप्लाई किए आप बाकायदा, तो इससे आपको ए मिलेगा, ए जो है वो चार आएगा। इससे आपको ये जो संख्या है, क्योंकि मैं आपको ये बताना चाहता हूं ए आर और ए बाय आर है यहां पर, तो A R plus A by R की जगह ए आर और ए बाय आर की जगह हम लिखेंगे ए को उधर ले आइए, तो इसको 14 माइनस ए लिख सकते हैं। मेरा कहना है A by R plus A R अगर यहाँ पर है तो ए को उधर ले आइए, ये हो जाएगा 14 माइनस ए। तो A by R plus A R की जगह हमने लिखा है 14 minus A, two A plus one तो था यहीं, इसको ए के लिए सॉल्व करेंगे तो चार आ जाएगा। अब आप आपके पास जो ए चार आ गया वो इस इक्वेशन में दोबारा रख दीजिए, इस इक्वेशन में रखेंगे तो आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, क्योंकि ऑलरेडी ए पता चल गया है। तो आर के लिए सॉल्व करना, आर एक बार दो आएगा, आर एक बार हाफ आएगा, तो दो के साथ चार लीजिए और एक श्रृंखला बनाइए, जीपी बनाइए, और एक बार हाफ लीजिए, फोर लीजिए, एक बार श्रृंखला बनाइए।
अगला जो क्वेश्चन है इसमें product of three numbers, three तीन है मतलब ए बाय आर, ए और ए आर ले लीजिए। तो तीन नंबर्स हैं, उनका जो प्रोडक्ट है वो 216 दिया है। और उसके बाद if two eight and six be added to them the result are in AP, find the numbers. तो सबसे पहले ये तीनों नंबर ले लिए, इनको मल्टीप्लाई कर लिया, मल्टीप्लाई करते ही 216 यानी कि आर आर कैंसिल हो गया, ए क्यूब 216 के बराबर हो गया। ए क्यूब जो होता है six into six into six होता है, यानी कि ए क्यूब जो है वो सिक्स क्यूब यानी सिक्स क्यूब यानी 216, तो ये आपका छः आ गया। अब इन्होंने कहा कि जो पहला टर्म है ए बाय आर और जो दूसरा टर्म है ए और तीसरा टर्म है ए आर, पहले टर्म में इन्होंने दो जोड़ा, दूसरे टर्म में इन्होंने आठ जोड़ा और तीसरा टर्म जो है उसमें छः जोड़ा। अगर ये कर देंगे तो ये तीनों टर्म एपी में हो जाएंगे, यानी कि twice of middle A plus eight बराबर हो जाएगा A by R plus two plus A R plus six, ये बन गया। अब आपके पास ए तो ऑलरेडी है, ए डाल दीजिए, यहाँ से सब जगह ए डाल दीजिए, एक क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, आर आपका तीन और एक बार तीन आएगा, एक बार छः लीजिए, दोनों के लिए छः लेना पड़ेगा, एक बार आर तीन ले लीजिए, एक बार आर वन बाय थ्री ले लीजिए, दो आपकी श्रृंखलाएं आ जाएंगी। Find three numbers in GP whose product is 729 and sum of their product is in in pairs is at eight and one nine। ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, लेकिन दोबारा इसको देख लेते हैं। इस तरीके से सवाल हो चुका है। तो तीन नंबर हमने ए बाय आर, ए और ए आर लिया, इनका प्रोडक्ट बताया गया 729। जब प्रोडक्ट होता है तो सीधा आप ए क्यूब लिख सकते हैं, ए बाय आर, ए और ए आर मतलब आर आर कैंसिल हो जाता है, ए क्यूब आ जाता है। ए क्यूब सेवन ट्वेंटी नाइन है, सेवन ट्वेंटी नाइन क्या होता है, nine cube, nine nine eighty one, eighty one into eighty one into nine is seven twenty nine, तो ए आपका तीन आ गया बराबर। अब इन्होंने कहा कि जो pair wise pair wise product करके सम करेंगे, यानी A by R into A, A into A R और A by R into A R, अगर ये करेंगे तो आठ सौ उन्नीस आएगा। अब इससे फायदा ये है कि ए ऑलरेडी आपके पास है, ए को रख दीजिए नौ और फिर इसकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के सॉल्व करिए, आर आपका नौ आएगा, वन बाय नाइन आएगा। तो एक बार नौ और नौ लीजिए, एक श्रृंखला बनेगी, फिर वन बाय नाइन और नाइन लीजिए, दूसरी श्रृंखला बनेगी, ये आपके दो जीपीज आ जाएंगे। The sum of first three terms of a GP is thirty nine by ten. एक ए बाय आर मानिए, एक ए मानिए, एक ए बाय आर मानिए, तीनों का सम जो है A by R plus A plus A R thirty nine by ten है। और ये कहा गया प्रोडक्ट उनका वन है, तो प्रोडक्ट मतलब A by R into A into A, इसका मतलब सीधा ए क्यूब इक्वल्स वन, यानी कि ए क्यूब वन क्यूब के बराबर ए वन आ गया। इसमें रख दीजिए ए को वन वन, ये आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाइए, आर आपका फाइव बाई टू और टू बाई फाइव आएगा। तो ये वन को और फाइव बाई टू को लेके एक श्रृंखला बनेगी, वन को और टू बाई फाइव लेको लेके, मतलब बेसिकली ये वाली श्रृंखला है, ए बाय आर, ए और ए आर, ए आर निकालना है आपको, तीन टर्म निकालने, ये श्रृंखला बन जाएगी। तो ये बात हुई इस एक्सरसाइज की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।